होली रंग बरसे भीगे चुनर वाली, लेकिन अगर किसी मोमिन की सलवार पर रंग गिर गया तो वो हिस्सा कयामत वाले दिन कट के अलग हो जाएगा। अगर हाथ के ऊपर रंग गिर गया तो कयामत वाले दिन वो हाथ कट के अलग हो जाएगा।
Oh shit!
अगर पैर पे रंग गिर गया तो कयामत वाले दिन वो पैर कट के अलग हो जाएगा।
No!
और अगर नुन्नू पे रंग गिर गया तो कयामत वाले दिन नुन्नू कट के अलग हो जाएगा।
ये क्या बात करता है यार?
इसीलिए तो हमारे हुजूर के खेजूर होली नहीं मनाते, because they are छोमिन, I mean मोमिन। खुशामदीद नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, क्या आपको पता है कि हमारे छोमिन, I mean मोमिन होली क्यों नहीं खेलते?
I don't know.
तो आप लोग कहोगे कि हो सकता है कि उन्हें कलर फोबिया हो, लेकिन आप लोग गलत हो। उन्हें कलर फोबिया नहीं, उन्हें नॉन मुस्लिम फोबिया है, क्योंकि शरीयत इस चीज की इजाजत नहीं देती कि आप गैर मुस्लिमों के त्योहारों में शरीक हो जाएं और होली, दिवाली और क्रिसमस मनाएं।
अच्छा।
लेकिन अगर कोई हुतिया बोले कि फैजू इस्लाम तो भाईचारे का मजहब है और मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, तो वही दो बेर उसकी बुंड विच डाल दो, क्योंकि इन्होंने बुंड विच खुजली पै गई, पहले कहना पड़िया मैनू।
झूठ बोल रहा है।
वो हमारे ईद पे आ जाते हैं तो क्या हम उनकी होली में न जाएं? लेकिन शरीयत क्या कहती है कि उसने अपने दीन को बेच दिया है चंद टुकड़ों में।
इस पर पूरी पूरी उम्मत का इजमा है कि जो भी गैर मुस्लिमों के मजहबी त्यौहार हैं, मजहबी रसूमात हैं, उनमें किसी किस्म की शिरकत जायज़ नहीं है।
अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि शायद इसके पीछे कोई ना कोई वजह रही होगी जिस वजह से हमारे छोमिन, I mean मोमिन होली दिवाली नहीं मनाते। तो मैं आपको बता दूं कि वजह भजा कुछ नहीं है, इसके पीछे है दूसरों से अलग दिखना। जैसे कि यहूदी लंबी सी दाढ़ी रखते थे तो प्यारे नबी ने कहा कि तुम छोटू सा दाढ़ी रखो। जैसे कि मुशरिकीन मक्का मूछ रखते थे तो प्यारे नबी ने कहा कि तुम मूछ मुंडवा दो। काफिर खड़े हो तो तुम बैठ जाओ, वो बैठे हो तो तुम लेट जाओ, वो लेटे हो तो तुम हांड मराओ।
देख रहे हो कैसी गंदी गंदी बातें करता है ये आदमी।
और अगर वो मुंह से खाना खाते हो तो तुम अपने बुंड विच खाना पाओ, I mean थाना थाओ, I mean अपने हम्मा हुदाओ।
आप सबको शर्म आनी चाहिए।
मुहद्दिस बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिन दिनों मुशरिकीन का त्यौहार हो और वो उन दिनों मिठाइयाँ खरीदते हो और उन दिनों उनके त्यौहार की निस्बत से सिर्फ मिठाई खरीदना, सिर्फ मिठाई खरीदना, ये भी कुफ्र है।
तो नाजरीन, मैं कहूँगा कि इस हलवाई को छोड़ दो, ये साला खुद होली दिवाली में रेडी लगाकर हलवा बेचता होगा और यहाँ पर आकर बकवास कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ अपने हुजूर की सुन्नत को साबित करने के लिए। तो चलिए देखते हैं कुरान और सुन्नत इसके बारे में क्या कहती है। अब्दुल्ला इब्न उमर से रिवायत है, He who imitates any people in their action is considered to be one of them released by Sunan Abi Dawud. इस हदीस के मुताबिक अगर कोई छोमिन आई मीन मोमिन मुशरिकों की कॉपी करता है तो वो भी उन्हीं में से होगा। जैसे कि कोई मोमिन होली मनाता है तो होली हिंदुओं का फेस्टिवल है तो वो मोमिन हिंदुओं में से हो जाएगा, यानी कि मुशरिक हो जाएगा।
असंभव, असंभव।
लेकिन अभी देखते हैं कि इस्लाम क्यू एंड ए इसके बारे में क्या कहता है। It is originally a religious festival and those who celebrated the Hindus believe that on those days the evil gods were destroyed by the good gods. This is a part of their religion which is based on myth and idol worship, along with the playing with color, dancing, singing, sweet are distributing and they congratulate one another by saying happy Holi. तो हैप्पी होली, हैप्पी होली, हैप्पी होली। तो चलिए आई थिंक आपको सब कुछ समझ लग चुका होगा। तो आज का वीडियो यहीं पर खत्म करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।